मोदी सरकार में खनन और इस्पात मंत्री Narendra Tomar ने बजट के लिए Arun Jaitley को दस में से दस नंबर दिए हैं। India News संवाददाता संजय शर्मा से Narendra Tomar ने खास बातचीत की है, सुनिए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि उनकी परीक्षा का दिन होगा आम बजट का दिन। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पास हुए, फेल हुए? हम सीधे जानेंगे केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी से। तोमर साहब, क्या लगता है प्रधानमंत्री जी पास हुए या फेल हुए?
मैं समझता हूं कि भारत सरकार का जो बजट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारे वित्त मंत्री जी ने प्रस्तुत किया है, वो बेहतरीन बजट है और देश की आवश्यकताओं को पूर्ण करने वाला बजट है।
आप किस तरह से देखते हैं, क्या इस बजट से डिमांड बढ़ेगी माइनिंग में, स्टील में?
इंफ्रास्ट्रक्चर में सरकार का भारी निवेश होने जा रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश होगा तो इस्पात की मांग बढ़ेगी, इस्पात की मांग बढ़ेगी तो इस्पात का कारोबार चलेगा, इस्पात का कारोबार चलेगा तो खनिज की भी मांग बढ़ेगी। इससे मुझे लगता है कि माइनिंग और स्टील दोनों सेक्टरों में उठाव आएगा।
अगर आपसे कहा जाए इस आम बजट को देखते हुए आप कितने नंबर देंगे?
मैं ऐसा मानता हूं कि वर्तमान परिस्थिति जो थी, उस परिस्थिति में जो बजट प्रस्तुत किया गया है उसमें से वित्त मंत्री जी को दस में से दस नंबर देना चाहिए।
केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, जिनका कहना है कि इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में जब गति आएगी तो स्टील और माइनिंग दोनों की खपत भी बढ़ेगी, दोनों में डिमांड भी आएगी। और उन्होंने वित्त मंत्री Arun Jaitley को इस बजट के लिए दस में से दस नंबर दिए, यानी कि पूरे नंबर दिए। कैमरामैन अमित के साथ संजय शर्मा, India News, दिल्ली।
मंत्री जी ने पूरे दस नंबर दिए तो विपक्ष कह रहा है कि मोदी जी अपने इस बजट में फेल हो गए हैं। एक छोटे से।